अगर यदि आप भी अपने लैपटॉप पर माइक्रोसॉफ्ट सर्विस इस्तेमाल करते हैं और जाहिर सी बात है कि आपने भी माइक्रोसॉफ्ट की आईडी बनाई होगी, लेकिन अब आप माइक्रोसॉफ्ट की आईडी देखते नहीं हैं कि कौन-कौन इसे यूज कर रहा है, इसका मतलब आप बहुत ही बड़ी गलती कर रहे हैं। ठीक वैसे ही जैसे मैंने किया। अब मेरे साथ में क्या हुआ मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। मेरा माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट कोई और गलत तरीके से यूज कर रहा था और इसका नोटिफिकेशन भी मुझे बाकायदा आ रहा था, लेकिन मैंने सोचा कि मैं अपने अलग-अलग लैपटॉप पर इस्तेमाल करता हूँ तो ये उस चीज का लॉगिन नोटिफिकेशन है कि मैंने अपना विंडो लॉगिन किसी दूसरे नए Computer से किया हुआ है, किसी दूसरे लैपटॉप से लॉगिन किया हुआ है। लेकिन जब मैं बैठा और जब मैंने बैठ कर देखा कि आज तो मैं कोई भी काम ही नहीं कर रहा हूँ, उसके बाद भी मुझे नोटिफिकेशन आ रहा है कि ये तो अभी लॉगिन किया गया है, तो वहां पर नोटिफिकेशन में जितने भी एक्सेस थे, जहां जहां से एक्सेस किया गया, उसका मैंने लोकेशन चेक किया तो पता चला कि वो लोकेशन और ऑपरेटिंग सिस्टम तो मेरा है ही नहीं और आईपी एड्रेस भी मेरा नहीं है और उसे किस तारीख में कहाँ से लॉगिन किया गया, सारी हिस्ट्री मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलते हैं सीधा ही मॉनिटर स्क्रीन पर।
मेरे माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट के साथ एक अल्टरनेट ईमेल आईडी लिंक है, उस पर मुझे नोटिफिकेशंस आते रहते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे मेरे जीमेल अकाउंट जो कि लिंक है, उस पर मुझे नोटिफिकेशन प्राप्त हुआ कि यह आपकी जो माइक्रोसॉफ्ट की आईडी है वह अभी रिसेंटली लॉगिन की गई है। तो मैंने नीचे रिव्यू एंड एक्टिविटीज पर क्लिक किया। यहाँ पर देख सकते हैं भाई साहब पूरी की पूरी जानकारी मेरे सामने खुलकर आ गई और भाई मेरी आंखें फटी की फटी रह गई। यहाँ पर देख रहे हो जितनी भी बार लॉगिन किया गया है और जहां जहां से भी लॉगिन किया गया है भाई ये मैंने किया ही नहीं। आप देख सकते हो भाई, ये देखो भाई ये कहाँ कहाँ से किया जा रहा है और कितने बार। फिर मैंने अपने Computer से भाई इसे लॉगिन किया तो मैं आपको बताता हूँ मेरा लॉगिन इनमें से कौन सा है। यहाँ पर देख सकते हो रिसेंटली मैंने अभी जो लॉगिन करके रखा हुआ है जबलपुर से मैक, यानी कि मैंने अपने मैक से दो मिनट पहले ही अपने लॉगिन किया हुआ है क्रोम ब्राउजर से। बाकी नीचे की कोई भी हिस्ट्री मेरी नहीं है। तो सबसे पहले हम इसे बंद कर देते हैं। यहाँ पर पूछ रहा है क्या ये आप हो या नहीं, तो भाई ये मैं नहीं हूँ, जिससे कि पूरा आईपी एड्रेस भाई लॉक हो जाएगा। ये भी मैं नहीं हूँ तो मैं इसे क्लिक कर देता हूँ कि भाई ये भी मैं नहीं हूँ। ये जितनी भी आईपी एड्रेस पूछ रहा है कितने बार लॉगिन किया गया है, यहाँ पर पूछ रहा है कि ये आप हैं या नहीं ट्रस्ट करने के लिए, तो भाई ये मैं हूँ ही नहीं। तो मैं यहाँ पर क्यों बोलूँ कि दिस इज मी, तो मैं यहाँ पर सब जगह दिस वाज नॉट मी पर मैं क्लिक कर देता हूँ। और अच्छा कैसे मेरी ईमेल आईडी कैसे इसने लॉगिन कर लिया भाई, मुझे समझ में नहीं आ रहा। और मैं इतने दिन से नादान था, मैं तो ये सोच रहा था कि भाई मैं लॉगिन नहीं करता हूँ, लेकिन मेरे माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट जो है जो कि हमेशा लॉगिन रहा आता है और जब कभी भी मैं अपना पीसी ऑन करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन है। यहाँ पर देख रहे हो ये नाइजीरिया, भाई मैं कब नाइजीरिया गया भाई, रसिया में कब चला गया, यहाँ पर पूरा का पूरा नोटिफिकेशन भी आ रहा था, लेकिन मैं भाई बेवकूफ था, मैं इसे इग्नोर कर रहा था। तो भाई मैं बड़ा बच चुका हूँ। और वैसे भी मैं इसे ज्यादा यूज करता ही नहीं हूँ। जब से मैंने विंडोज लैपटॉप लिया है तो, तो मैंने माइक्रोसॉफ्ट के ऐप स्टोर से कुछ एप्लीकेशंस वगैरह डाउनलोड करने के लिए आईडी को लॉगिन किया था, जब से भाई उसमें लॉगिन ही है। और यहाँ पर देखो भाई डेट के साथ और टाइम के साथ बताया जा रहा है कि ये लॉगिन किया गया है। और भाई मैं इनमें से कोई हुई नहीं। देखो यूनाइटेड स्टेट, मैं यूनाइटेड स्टेट कब गया भाई, देखो इसने कोशिश भी की है लेकिन यहाँ पर ये अनसक्सेसफुल हुआ है, लेकिन कहीं कहीं ये सक्सेसफुल भी हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो भाई इसने यहाँ पर स्टेट में खोला तो सक्सेसफुल भी हुआ है। नीचे व्यू मोड पर अगर यदि मैं क्लिक करके दिखाऊं तो यहाँ पर और ढेर सारी जानकारी आपको मिल जाएंगी भाई। और भी कई बार मेरा अकाउंट के साथ छेड़खानी की गई है। तो फिलहाल तो मैंने यहाँ पर इन सभी को ब्लॉक कर दिया है कि ये मैं नहीं था। तो भाई जिस किसी भी हैकर ने मेरी इस आईडी को लॉगिन करके रखा होगा तो वह वहां से लॉग आउट हो जाएगा।
अच्छा, मेरे सेफ रहने की बात यहाँ पर इसलिए थी क्योंकि मैंने अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट पर अपना कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर नहीं किया, जैसे कि कोई भी आईडी पासवर्ड वो मैंने शेयर नहीं किया, अपनी कोई भी पिक्चर्स या क्लाउड आईडी वहां पर शेयर नहीं की, या फिर अपनी कोई भी पर्सनल जानकारी वहां पर सेव नहीं किया, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट पर मैंने सेव नहीं किया, जिसके कारण मेरा यह अकाउंट सिक्योर था। अगर मान के चलिए जैसे कि आप एप्पल आईडी की बात करते हैं तो एप्पल आईडी में आपने आई क्लाउड में अपने photos, videos, documents, ID password सारी चीजें सेव करके रखे और आपका एप्पल आईडी किसी ने हैक कर लिया तो आपकी सारी photos, videos, documents, files, ID password सब लीक हो जाएगा और वो व्यक्ति उसका मिसयूज कर सकता है। लेकिन मैंने यहाँ पर सिर्फ अपनी माइक्रोसॉफ्ट की आईडी बनाई हुई थी, लेकिन उस पर किसी भी प्रकार का अपना पर्सनल जानकारी शेयर नहीं की थी, चाहे वो फोटोज और डॉक्यूमेंट्स हो, कोई भी चीज मैंने उसमें शेयर नहीं किया था। अगर यदि मैंने वहां पर शेयर कर देता तो जिस किसी व्यक्ति ने भी मेरा इस अकाउंट को हैक किया था वह उसका मिसयूज कर सकता था। जैसे कि मैं हर सोशल मीडिया नेटवर्क पर हूँ, उसकी आईडी और पासवर्ड से वह उसका गलत इस्तेमाल कर सकता था, मेरे बैंक की अकाउंट डिटेल्स निकाल सकता था। इसलिए मैंने अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट के साथ अपनी कोई भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं की, वह पूरी तरह से खाली था, सिर्फ आईडी बना करके मैंने छोड़ दिया था, तो इसलिए मैं सेफ रहा। हालांकि मैं आपको बोलना चाहूंगा कि आप माइक्रोसॉफ्ट पर बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं कीजिए, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट पर मैं शुरू से भी भरोसा नहीं करता हूं, क्योंकि इसे आसानी से क्रैक किया जा सकता है और हैक किया जा सकता है। क्योंकि मैं खुद एक डेवलप क्रिएटर हूं और मैं इस चीज को आसानी से समझता हूं कि किसी भी चीज को कैसे क्रैक किया जा सकता है। इसकी वजह से मैं किसी भी स्पैम लिंक पर भी क्लिक नहीं करता। तो यहाँ पर तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि किसी ने स्पैम लिंक के द्वारा मेरे साथ में कोई चीट किया है। अब इसका मतलब यह है कि कोई भी व्यक्ति आपके कंप्यूटर पर वायरस भेजकर आसानी के साथ आपकी इन्फॉर्मेशन को चुरा सकता है। तो आप अपना कोई भी आईडी पासवर्ड या फिर कोई भी डॉक्यूमेंट्स किसी के भी साथ शेयर ना करें। और क्लाउड जब से आया है ना, तो क्लाउड में भाई हम क्या करते हैं कि अपने सारे डॉक्यूमेंट्स जितनी भी चीजें क्लाउड पर शेयर करते हैं। तो ज्यादा से ज्यादा हो सके तो बचे, या फिर अगर यदि आप अपना क्लाउड पर कोई भी डॉक्यूमेंट्स रखते हैं किसी भी प्लेटफॉर्म के क्लाउड पर, तो आप उसको सिक्योर जरूर रखें। कहीं पर भी आप उसकी लिंक शेयर ना करें, आईडी पासवर्ड किसी को भी लीक ना करें। तो ज्यादातर होता क्या है कि हम अपने मोबाइल पर आईडी पासवर्ड यूज कर लेते हैं, मोबाइल गुम जाता है, चोरी हो जाता है, तो आसानी से वह लीक हो जाता है। या फिर आप किसी को लैपटॉप सेल करते हैं, हार्ड डिस्क पर हम अपने कंप्यूटर पर ही सेव कर लेते हैं, आप किसी को लैपटॉप बेचते हैं तो रिकवर के द्वारा भी आपके डॉक्यूमेंट्स को रिकवर किया जा सकता है। इन चीजों से बचें, जितना ज्यादा हो सके तो आप खुद ही याद करने की कोशिश करें। अपना आईडी पासवर्ड अपने दिमाग में ही सेव करके रखें, कुछ यूनिक बनाएं जो कि सिर्फ आपको पता हो और किसी को ना पता हो। तो इस प्रकार से आप सिक्योर रह सकते हैं, अन्यथा आपकी पूरी करी कराई मेहनत बर्बाद हो जाएगी। आपने आज तक जितनी भी मेहनत की है कोई और इसका गलत इस्तेमाल करके आपको फिर पहली वाली पोजीशन पर लाकर छोड़ देगा। तो इसलिए इस चीज का विशेष रूप से ध्यान रखें। तो यह वीडियो मैंने अलर्ट रहने के लिए बनाया था, जिससे कि आप भी इन चीजों से बच सकें। और अगर यदि आपको कोई भी नोटिफिकेशन आता है कि आपका यह अकाउंट एक्टिवेट है या फिर कहीं से ओपन किया गया है, तो उसे इग्नोर ना करें, तुरंत ही उसे आप चेक करें कि ये आपके द्वारा लॉगिन किया गया है या नहीं, ये आईडी आपके द्वारा लॉगिन की गई है जिस डिवाइस पर या नहीं। अगर नहीं की गई है तो आप वहां पर उसे तुरंत ही स्पैम में डाल दें और वहां पर मेंशन कर दें कि ये आप नहीं है, जिससे कि आप सिक्योर रहेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली किसी वीडियोस में। मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।